राम राम गाईज, एक्सल एक्स्पूरर्श एम्पायर में आपका हार्दिक स्वागत है जैसा कि पिछले सिरीज में हमने जीपीडी का यूज एक्सल में सिखा था उसी करम में आगे बढ़ते हुए एक एक्जामपल और लेते हम जीपीडी के फार्मूले का यूज कराएंगे एक्सल में रा प्रडॉक्ट नेम दिया हुआ है इससे हम सॉटें डेम को einगे यहां प्रडॉक्ट के कुछ नाम है जो बड़े विड़े डिटेल में हम सॉटें डेम में बन देंगे अगर आपके पे GPT एक्टिवेट है तो ठीक है वरना आप एडिंस पे क्लिक करा करके भी GPT फार एक्सल वर्ड को एक्टिवेट करा सकते हैं यहां हम फार्मुला जूज करेंगे GPT का नारमा GPT का इसके लिए यहां पर मैं फार्मुला जूज करता हूँ is equal to GPT टैप दूँगा double inverted comma में मुझे जो डीटेल चाहिए होगी वो मैं लिख दूँगा यहां पर जैसे मैंने यहां पर लिखा तो मैं फार्मुला चलाओंगा is equal to GPT टैप देखरके double inverted comma में देखूँगा certain the product name in maximum four words double word comma को close कराऊंगा comma दूँगा उसके बाद मैं raw product name को select कराऊंगा और shift के साथ 0 दबाके close कराके इंटर कर दूँगा यहां पर इसने four words की जगए तीन words में ही sorted name करके दे दिया क्योंकि वहां पर four मैंने numeric key में लिखा हुआ था इस वज़े से तो चलिए इस गलतिक मैं यहां नीचे सुधारता हूं यहां मैं और clear करता हूं instruction यहां मैं लिखता हूं is equal to GPT टैप देखरके double inverted comma में लिखता हूं certain product name या shortened name in maximum four character या four words लिखरके double comma को close कराओंगा कामा दूँगा उसके बाद मैं raw product name को thread कराता हूं close कराके इंटर कर देता हूं यहां देखेगा यहां प्रॉपर मैंने फोर को FOUR करके लिखा था तो इसने four word में मेरे को data दिया है अब पूरी range में यही पूर्मले को मैं drag करा दूँगा आप देख सकते हैं कि raw product name में से उसने नाम को shorten करके निकाल दिया है अब मैं इस पूरी data को center में करता हूं और इसके font के size को मैं अपने proper use के हिसाब से घटा और बढ़ा देता हूं कि आपको दिखाई दे यहां आप को यह video समझ में आई हो पसंद आई हो तो फ्लीज video को like करिए और ऐसे ही और वीडियो पाने के लिए channel को subscribe करिए thank you